सो गाइज डे के फर्स्ट Trade में एंट्री हो चुकी है। मैंने यहाँ पे Bank nifty कॉल को शॉर्ट किया है दो सौ चौरानवे के भाव पे, दो लोट है सिर्फ और सिर्फ, एंड मैंने इस Trade को डे के टॉप से शॉर्ट किया है। तो देखते हैं दोस्तों, और यहाँ पे ना मैं एक लोट ना एग्जिट कर दूंगा एक रीजनेबल से प्रॉफिट में आने के बाद। और जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों, यहाँ पे एक मार्केट में ना एक फॉल होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी ही इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ पे मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रही है। तो देखते हैं दोस्तों, जैसा भी कुछ होता है, अभी तो हम यहाँ पे प्रॉफिट में ही है। अगर Trade हमारे रिवर्स जाएगा तो हम यहाँ पे छोटा सा स्टॉप लॉस लेके एग्जिट कर देंगे। अगर Trade फेयर में जाएगा तो दोस्तों हम यहाँ पे Trade को Hold ही करने वाले हैं। तो let's see दोस्तों, देखते हैं। और वैसे मैंने यहाँ पे एक लोट को एग्जिट करने के लिए ऑर्डर लगाया हुआ है, तो देखते हैं दोस्तों वो कितनी देर में आता है। Let's see. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक लोट एग्जिट कर दिया, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मेरा यहाँ पे एक लोट रह गया और भावना एक सौ पिचासी का आ चुका है। लगभग यहाँ पे हमें सौ से भी ज़्यादा पॉइंट मिल रहे हैं। लेकिन दोस्तों अब मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस को सिर्फ और सिर्फ ट्रेल करने वाला हूँ। जहाँ तक भी Trade जाएगा उसको मैं जाने दूंगा, जब तक मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा मैं यहाँ से एग्जिट नहीं करने वाला। तो let's see, देखते हैं दोस्तों ये Trade हमारा कहाँ तक साथ देता है। अभी तो यहाँ पे हम लगभग तीन हज़ार के प्रॉफिट में है, तो देखते हैं अभी। तो दोस्तों प्रॉफिट बढ़ चुका है, ठीक है, भाव आ चुका है एक सौ अड़तीस का एंड यहाँ पे हमें साढ़े तीन हज़ार के समथिंग का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और अभी भी हम यहाँ पे वेट ही करने वाले हैं। Let's see. तो भाई लोगों समय हो चुका है ग्यारह बजे के समथिंग एंड भाव आ चुका है यहाँ पे एक सौ सोलह का और प्रॉफिट बढ़ के हमारा यहाँ पे चार हज़ार का नेट नेट बन रहा है। तो अभी भी हम वेट ही करने वाले हैं। देखते हैं दोस्तों ये हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कहाँ पे लेके जाता है, वेट करें। एंड दोस्तों भाव सौ से भी नीचे आ चुका है, ठीक है, अट्ठासी का भाव आ चुका है, प्रॉफिट साढ़े चार हज़ार के समथिंग देखने को मिल रहा है। तो अभी भी हम वेट ही करने वाले हैं, देखते हैं कहाँ तक हमारा Trade साथ देता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो चुका है, ठीक है। एंड अब जो हमारी ये रिमेनिंग क्वांटिटी है हम इसको भी एग्जिट कर देते हैं, ये कि मैंने हेज बना हुआ था। तो अभी मैं आपको अपडेट करूँगा मार्केट बंद होने के बाद। सो गाइस मार्केट बंद हो चुकी है एंड दोस्तों उसके बाद मैंने फर्दर कोई भी Trade नहीं ली, ठीक है। मेरी वही मॉर्निंग वाली Trade है जो कि मैंने Hold की हुई थी, ठीक है, with trailing stop loss. And morning में मैंने यहाँ पे हाफ क्वांटिटी बुक कर ली थी एंड उसके बाद मैंने बाकी क्वांटिटी को Hold किया। एंड इसने जो क्लोजिंग दी है दोस्तों थर्टी सिक्स का इसका लो है एंड थर्टी नाइन पे इसने क्लोजिंग दी है। एंड जो मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ लगभग एक सौ छः के भाव पे हुआ। एंड यहाँ पे हमने लगभग दोस्तों एक सौ नब्बे यहाँ पे पॉइंट्स गेन किए एंड ओवरऑल प्रॉफिट यहाँ पे हमारा चार हज़ार के समथिंग है। एंड अगर दोस्तों इस Trade की बात की जाए दोस्तों, ये Trade मैंने बिल्कुल ही टॉप से शॉर्ट की थी, ठीक है। यहाँ कहाँ पे दोस्तों मैंने इस Trade को बिल्कुल टॉप से शॉर्ट किया था एंड उसके बाद दोस्तों मार्केट यहाँ से फिसलती चली गई एंड यहाँ पे बीच में एक स्पाइक आया जहाँ पे मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कटा, ठीक है। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे हमारा डे अच्छा रहा एंड अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।